सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ टिप्पणी पड़ेगी महँगी। विपक्षी पार्टियों को सावधान रहने की जरूरत। फैसला पक्ष में ना आ जाने पर करते हैं हाय तौबा। 600 वकीलों ने लिखी सीजेआई को चिट्ठी। नमस्कार, मैं हूँ सामा और आप देख रहे हैं टर्निंग पॉइंट। लोकसभा चुनाव के लिए बिगुल बज चुका है। सभी पार्टियाँ चुनाव की तैयारियों में मशगूल हैं। कई पार्टियों के नेता जेल में भी हैं। ऐसे में जब विपक्षी पार्टियों के फेवर में फैसला नहीं आता है तो वो सुप्रीम कोर्ट पर भी सवाल खड़े करने में एक बार भी नहीं सोचते, जिसको लेकर अब सुप्रीम कोर्ट भी सख्त होता हुआ नजर आ रहा है। और अब एक ऐसा कुछ हो गया है जिसमें वकीलों ने एक ऐसी चिट्ठी लिखी है जिसके बाद उन सभी लोगों की मुश्किलें बढ़ गई हैं जो न्यायपालिका के खिलाफ कुछ भी बोलने से पहले जरा सा भी सोचते नहीं है। तो क्या कुछ है पूरा मामला, चलिए आपको बताते हैं। देश के जाने माने वरिष्ठ अधिवक्ता हरीश साल्वे और बार काउंसिल ऑफ इंडिया के अध्यक्ष मनन कुमार मिश्रा के साथ ही देश भर के करीब 600 वकीलों ने सीजेआई डी वाई चंद्रचूड़ को चिट्ठी लिखकर न्यायालय और जजों का समर्थन कर दिया है। वहीं उन्होंने न्यायपालिका पर सवाल उठाने को लेकर भी चिंता जाहिर करते हुए कहा है कि देश में एक विशेष ग्रुप न्यायपालिका को कमजोर करने की कोशिश कर रहा है। दूसरी तरफ इस पूरे मामले में प्रधानमंत्री Narendra Modi ने Congress पर सीधा-सीधा हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि दूसरों को डराना और धमकाना Congress की पुरानी संस्कृति है। कई दशक पहले ही Congress ने प्रतिबद्ध न्यायपालिका का आह्वान किया था। वो अपने स्वार्थों के लिए दूसरों से प्रतिबद्धता चाहते हैं, लेकिन राष्ट्र के प्रति किसी भी प्रतिबद्धता से बचते हैं। राजनीतिक एजेंडे के साथ न्यायपालिका की प्रतिष्ठा को धूमिल करने की कोशिश। बार काउंसिल ऑफ इंडिया के अध्यक्ष मनन कुमार मिश्रा और वरिष्ठ अधिवक्ता हरीश साल्वे के साथ ही पूरे देश से करीब 600 से ज्यादा वकीलों ने भारत के मुख्य न्यायाधीश यानी सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ को पत्र लिखकर निहित स्वार्थी समूहों के कृत्यों पर चिंता जाहिर की है। उन्होंने कहा है कि वो उन्हें न्यायपालिका की अखंडता के लिए खतरा मानते हैं। वरिष्ठ अधिवक्ता हरीश साल्वे, मनन कुमार मिश्रा, आदिश अग्रवाल, चेतन मित्तल, पिंकी आनंद, हितेश जैन, उज्ज्वला पवार, उदय होल्ला, स्वरूपमा चतुर्वेदी के साथ भारत भर के वकीलों ने ये चिट्ठी लिखी है। वकीलों ने न्यायिक प्रक्रियाओं में हेरफेर करने, अदालती फैसलों को प्रभावित करने और निराधार आरोपों और राजनीतिक एजेंडे के साथ ही न्यायपालिका की प्रतिष्ठा को धूमिल करने की कोशिश करने वाले निहित स्वार्थी समूह की जमकर निंदा की है। सीजेआई को लिखे अपने पत्र में न्यायालय और जजों का समर्थन किया गया है। वकीलों ने कहा है कि कानून को बनाए रखने के लिए काम करने वाले लोगों के रूप में हम सोचते हैं कि ये हमारी अदालतों के लिए एक साथ खड़े होने का वक्त है। हमें एक साथ आने और मौजूदा समय में न्यायालय पर किए जा रहे हमलों के खिलाफ बोलने की जरूरत है। वकीलों ने चिंता जाहिर की है कि विशेष ग्रुप अदालतों की कार्रवाई में बाधा डालने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं वकीलों की तरफ से सीजेआई को लिखे पत्र पर प्रधानमंत्री Narendra Modi ने प्रतिक्रिया देते हुए Congress पर जोरदार तरीके का हमला बोला। उन्होंने कहा है कि दूसरों को डराना और धमकाना Congress की पुरानी संस्कृति है। वकीलों ने पत्र में बेंच फिक्सिंग के मनगढ़ंत सिद्धांत के बारे में जताई चिंता। पीएम मोदी ने सोशल मीडिया साइट एक्स पर लिखा है कि पाँच दशक पहले ही Congress ने प्रतिबद्ध न्यायपालिका का जो आह्वान किया था, वो अपने स्वार्थों के लिए दूसरों से प्रतिबद्धता चाहते हैं, लेकिन राष्ट्र के प्रति किसी भी प्रतिबद्धता से बचते हैं। इसमें कोई आश्चर्य नहीं है कि 140 करोड़ भारतीय उन्हें अस्वीकार कर रहे हैं। दूसरी तरफ सीजेआई को लिखे पत्र में बेंच फिक्सिंग के मनगढ़ंत सिद्धांत के बारे में चिंता जाहिर की गई है। इसमें न्यायिक पीठों की संरचना को प्रभावित करने और न्यायाधीशों की ईमानदारी पर सवाल उठाने की कोशिश की जाती है। वकीलों ने इन कार्रवाइयों को न केवल अपमानजनक बताया है, बल्कि कानून के शासन और न्याय के सिद्धांतों को नुकसान पहुंचाने वाला भी बताया है। उन्होंने कहा है कि कतिपय लोग निजी स्वार्थ में हमारी अदालतों की तुलना उन देशों से करने लगे हैं जहां कानून का कोई शासन नहीं है और हमारे न्यायिक संस्थानों पर अनुचित प्रथाओं का आरोप लगा रहे हैं। हमारी न्यायपालिका में जनता के विश्वास को नुकसान पहुंचाना इनका उद्देश्य है। वकीलों ने आरोप ये भी लगाया है कि ये दो मुंह वाला व्यवहार हमारी कानूनी व्यवस्था के प्रति एक आम आदमी के मन में होने वाले सम्मान के लिए हानिकारक है। उन्होंने कहा है कि ये सिर्फ आलोचनाएं नहीं हैं, ये सीधे तौर पर हमले हैं। इनका उद्देश्य हमारी न्यायपालिका में जनता के विश्वास को नुकसान पहुंचाना और हमारे कानूनों के निष्पक्ष कार्यान्वयन को खतरे में डालना है। ये देखना अजीब है कि राजनेता किसी पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाते हैं और फिर अदालत में उनका बचाव करते हैं। अगर अदालत का फैसला उनके अनुकूल नहीं होता है तो वो तुरंत अदालत के अंदर और मीडिया के माध्यम से अदालत की ही आलोचना करते हैं। विपक्षी दल फैसला खिलाफ आने पर न्यायपालिका की हाय हाय करने लगते हैं। इतना ही नहीं, सीजेआई को लिखे पत्र पर भाजपा नेता और सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील गौरव भाटिया ने कहा है कि Congress, आप और अन्य जैसे विपक्षी दलों से संबंधित वकील इस तरह के हैं। वो न्यायपालिका पर दबाव डालते हैं और बिना किसी सबूत के जजों पर जो आपत्तिजनक टिप्पणियां करते हैं वो बेहद ही चिंताजनक है। ये पत्र जनता की भावनाओं को दर्शाता है। मैंने देखा है कि अगर फैसला उनके पक्ष में आता है तो वो न्यायपालिका की वाह वाह करते हैं और इसके खिलाफ अगर फैसला आता है तो न्यायपालिका की हाय तौबा करते हैं। दरअसल वकीलों की तरफ से लिखी गई चिट्ठी में दो पॉइंट्स का खास तौर पर जिक्र भी किया गया है। तो कौन से वो पॉइंट्स हैं, चलिए वो भी आपको बताते हैं। इसमें पहला पॉइंट है राजनेताओं का दोहरा चरित्र। जी हाँ, इसमें यह कहा गया है कि ये देखकर हैरत होती है कि राजनेता किसी पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाते हैं और फिर अदालतों में उन्हें बचाने पहुंच जाते हैं। अगर अदालत का फैसला उनके पक्ष में नहीं जाता है तो वो कोर्ट के भीतर ही कोर्ट की आलोचना करते हैं और फिर बाद में मीडिया में पहुंच जाते हैं। आम आदमी के मन में हमारे लिए जो सम्मान है उसके लिए ये दोहरा चरित्र का खतरा है। दूसरा, पीठ पीछे हमला, झूठी जानकारियां। इसके बारे में बताया गया है कि कुछ लोग अपने केस से जुड़े न्यायाधीशों के बारे में झूठी जानकारियां सोशल मीडिया पर फैलाते हैं। ऐसा वो अपने केस में अपने ढंग से फैसले का दबाव बनाने के लिए भी करते हैं। ये हमारी अदालतों की पारदर्शिता के लिए खतरा है और कानूनी उसूलों पर भी हमला है। इनकी टाइमिंग भी तय होती है, जब देश में चुनाव के मुहाने पर खड़ा है तब ये ऐसा कर रहे हैं। हमने ये चीज 2018-19 में भी देखी है। दरअसल अभी हाल ही में राउज एवेन्यू कोर्ट ने मुख्यमंत्री Arvindkejriwal की 1 अप्रैल तक ईडी रिमांड बढ़ा दी और अभी 1 अप्रैल तक ईडी के कस्टडी में ही मुख्यमंत्री रहेंगे। जांच एजेंसी ने दिल्ली की कोर्ट से 7 दिन की रिमांड मांगी थी और कोर्ट ने पेशी के दौरान ईडी ने कहा है कि Arvindkejriwal के बयान भी दर्ज किए गए, लेकिन उनका एक व्यक्ति से सामना कराना है। साथ ही जब्त किए गए डिजिटल डेटा का भी परीक्षण करना है। सीएम Kejriwal ईडी के साथ पूछताछ में सहयोग नहीं कर रहे हैं। जांच एजेंसी ने आगे कहा है कि हमारे पास सबूत हैं कि Kejriwal ने आबकारी नीति मामले में 100 करोड़ रुपए की रिश्वत भी मांग की है। Kejriwal ने कई बड़े अधिवक्ता भी खड़े कर दिए। क्या Aam Admi Party ऐसा कर सकता है, ये भी एक बड़ा सवाल हो गया है। वहीं दूसरी तरफ सीएम Kejriwal की तरफ से वरिष्ठ अधिवक्ता मोहित माथुर ने कहा कि हम रिमांड का विरोध नहीं कर रहे हैं, ईडी जितने दिन चाहे Kejriwal को रख सकती है। वरिष्ठ अधिवक्ता रमेश गुप्ता ने कहा कि रेड्डी की तरफ से दिए गए 55 करोड़ की भी जांच होनी चाहिए। दिल्ली के मुख्यमंत्री ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के एक जज ने अपने एक निर्णय में कहा कि 100 करोड़ रुपए रिश्वत लेना संदेहास्पद है। ऐसे में तो ये अभी तक तय ही नहीं है। आबकारी घोटाला ये है कि ईडी पूरे देश के सामने ये बताए कि आपने घोटाला किया। शरत रेड्डी ने मेरे खिलाफ बयान देने के बाद 55 करोड़ रुपए इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए भाजपा को दिया। Kejriwal ने यह भी कहा कि ये मामला 2 साल से चल रहा है, मुझे गिरफ्तार कर लिया गया, लेकिन मेरे खिलाफ कोई सबूत नहीं है। मेरी मौजूदगी में मनीष सिसोदिया ने आबकारी नीति के दस्तावेज दिए। मेरे आवास पर कई विधायक आते हैं, क्या एक मौजूदा सीएम को गिरफ्तार करने का आधार है? आरोपित अपना बयान देते हैं, लेकिन उनके बार-बार बयान लिए और जब मेरे खिलाफ बयान देते हैं फिर उन्हें जमानत मिल जाती है। और इस फैसले के बाद ही सोशल मीडिया पर न्यायपालिका के खिलाफ एक मुहिम सी छेड़ दी गई है और अब वकीलों की जो चिट्ठी है उसके बाद सभी में हड़कंप मच गया है, क्योंकि खास करके विपक्षी पार्टियां जब उनके फेवर में फैसला नहीं आता है तो वो अलग तरीके का एक अभियान छेड़ देती हैं खुद न्यायपालिका के खिलाफ, जो सोशल मीडिया पर देखने को भी मिलता है। कई आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल भी सुप्रीम कोर्ट के लिए किया जाता है और जजों के लिए भी ऐसे ही शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है, जिस पर अब सुप्रीम कोर्ट और वकीलों की जो चिट्ठी है उसके बाद क्या कुछ होता है ये देखना काफी ज्यादा महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि ये मामला बहुत ज्यादा गंभीर है। आपका क्या मानना है हमें कमेंट करके जरूर बताइए। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।